Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं की हिंदी की पाठ्यपुस्तक झिलमिल का पाठ 10 रानी लक्ष्मीबाई नाटक रीड करेंगे। बच्चों, क्या आपको पता है लेसन पढ़ने से हमें कितने फ़ायदे होते हैं? लेसन में जितने भी क्वेश्चन आंसर है, वर्ड मीनिंग है, ट्रू फॉल्स है या और भी सारी जितनी भी एक्टिविटीज़ है, लेसन पढ़ने से हम उन्हें आसानी से कर पाते हैं। तो चलो लेसन पढ़ना शुरू करते हैं। ये रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर एक नाटक है। यहाँ पर्दे के पीछे गाने की आवाज़ आ रही है। नाटक यहाँ से शुरू होता है। और गाना कौन सा है? बुंदेले हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। ये वाला गाना पीछे से आ रहा है। इसमें पहला दृश्य कौन सा है? पहले दृश्य में एक सजा हुआ हाथी खड़ा है, उस पर दो बालक बैठे हैं। एक का नाम पेशवा नाना साहब है और दूसरे का राव साहब। सड़क के किनारे एक नटखट बालिका अपने पिता की उंगली पकड़े खड़ी है और हाथी को देख रही है। और नाना साहब बोलते हैं, ओ छबीली, हम हाथी पर चढ़कर जा रहे हैं। अब सभी बच्चे पेज नंबर अट्ठावन पढ़ेंगे। मनुबाई, जरा ठहरो, मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी, मुझे भी हाथी पर बिठाकर साथ ले चलो। नाना साहब बोलते हैं हंसकर, हम तुझे साथ नहीं ले जाएंगे। अब मनुबाई बोलती है, तुम साथ नहीं ले जाओगे तो मैं दूसरे हाथी पर चढ़कर आ जाऊंगी। नाना साहब, आ जाना। और हाथी झूमता हुआ चला जाता है। मनुबाई, पिताजी हम भी हाथी पर चढ़ेंगे। अब मोरोपंत बोलते हैं, बेटी मनु, हमारे पास हाथी कहाँ है? मनुबाई जवाब देती है, नहीं, मुझे ये सब नहीं सुनना, बस हमें भी हाथी पर चढ़ाओ। ये सब बातें मचलती हुई कहती है। अब मोरोपंत बोलते हैं, मनु, हमारे भाग्य में हाथी कहाँ, जिद ना कर।
मनुबाई रोब से कहती है, आपको क्या मालूम, मेरे भाग्य में तो दस दस हाथियों की सवारी लिखी है। अब मोरोपंत कहते हैं, ईश्वर तेरे भाग्य को चार चांद लगाए और तू दस नहीं बीसियों हाथियों की स्वामिनी बने। मनुबाई मुस्कुराकर पिता के गले में अपनी दोनों बाहें डालती हुई कहती है, आप देखेंगे एक दिन ऐसा आएगा जब मेरे पास बीसियों हाथी होंगे, नौकर चाकर होंगे, खूब धन होगा। अब मोरोपंत बोलते हैं, अब बहुत बातें मत बना, चल घर चलें। और दोनों घर की ओर चल देते हैं। ये तो था हमारा पहला दृश्य। अब आगे है दूसरा दृश्य। इसमें क्या है कि एक महल का आंगन, छः से दस वर्ष के बच्चे आंगन में गुड़िया और गुड्डे का खेल खेल रहे हैं। बच्चों के दो दल बन गए हैं। एक दल कन्या पक्ष बनता है, दूसरा दल वर पक्ष। गुड्डे गुड़िया का विवाह जो करना है, वहीं पास से मनुबाई जा रही है। चंपा चंपा बोलती है, मनु इधर आना। अब मनुबाई बोलती है, कहो क्या कहना चाहती हो? अब चंपा बोलती है, हम गुड्डे गुड़िया का विवाह करेंगे, बाजे बजेंगे, प्रीति भोज होगा, बताओ तुम किस ओर शामिल होना चाहोगी? अब मनुबाई जवाब देती है, मैं किसी और भी शामिल नहीं होंगी, मुझे और कहीं जाना है। चंपा पूछती है, कहाँ? कि तुम्हें कहाँ जाना है? मनुबाई बोलती है, क्या तुम देख नहीं रही, मेरे हाथ में तलवार है, मैं आजकल नाना साहब के साथ तलवार चलाना सीख रही हूँ। इस पर चंपा बोलती है, अरे लड़की होकर तुम ये क्या कर रही हो? मनुबाई, ओ भोली चंपा, तुझे क्या मालूम कि पुरुषों की तरह स्त्रियों को भी स्त्रियों से देश की रक्षा करनी सीखनी चाहिए, इसलिए मैं अस्त्र शस्त्र चलाना सीख रही हूँ। ये तो था हमारा पेज नंबर उनसठ। अब आगे है पेज नंबर साठ, सिक्सटी। सुंदर, अब इसमें सुंदर बोल रहा है, सुंदर तो क्या तुम शत्रु के साथ लड़ोगी?
मनुबाई, लड़ूँगी ही नहीं, उसे स्त्रुता करने का मजा भी चखा दूँगी। देखना, एक दिन सारे स्त्रु सिर पर पैर रखकर भाग जाएँगे। अब सुंदर बोलती है, अरे तू तो बड़ी बहादुरी की बातें करती है। मनुबाई, क्या तूने मुझे यूँ ही समझ रखा है? मैं तो हूं ही बहादुर। चंपा, तब तुम जाओ, तुम्हारे हमारे रास्ते अलग अलग हैं। मनुबाई, जा रही हूँ और कहे देती हूँ कि यदि तुम भी अस्त्र शस्त्र चलाना सीख लोगी तो अच्छा रहेगा। मनुबाई तेजी से तलवार घुमाती हुई प्रसन्न मुद्रा में चली जाती है। ये तो था दो दृश्य हो गए। अब यहाँ पर आगे है तीसरा दृश्य, युद्ध का मैदान। एक और अंग्रेज लेफ्टिनेंट व सेना की टुकड़ी तथा दूसरी ओर लक्ष्मीबाई, नाना साहेब और कुछ अन्य योद्धा दिखाई देते हैं। यहाँ पर बच्चों तीसरे दृश्य में युद्ध का सीन है। ये सूत्रधार, सूत्रधार कौन होता है? जो हमें इन सब चीज़ों के बारे में बताता है। सूत्रधार, हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मैदानों में। लक्ष्मीबाई, नाना साहब आप सेना को लेकर बाईं ओर से शत्रुओं पर आक्रमण कीजिए। ये बातें लक्ष्मीबाई बोल रही है। नाना साहब कहते हैं, तुम कहाँ रहोगी? लक्ष्मीबाई, आप मेरी चिंता मत करो, जाओ शत्रु पर टूट पड़ो। नाना साहब बोलते हैं, आज शत्रु सावधान है, तुम भी सजग रहना, मैं चलता हूँ। और प्रस्थान कर जाते हैं नाना साहब। अब है लक्ष्मीबाई, राव साहब, लक्ष्मीबाई कहती है, राव साहब आप दाईं ओर से शत्रुओं को घेर लो, किसी शत्रु को जीवित मत छोड़ना। राव साहब, आज ऐसा ही होगा, आप चिंता ना करें महारानी। राव साहब बोलते हैं ये बात और प्रस्थान। सुंदर, आज तुम दामोदर राव की रक्षा करना और देखना मेरे शरीर को कोई हाथ ना लगा सके, मैं चलती हूँ। ये बातें सुंदर ने कही है।
और वो चली जाती है, वहाँ से प्रस्थान करती है। अब पर्दे के पीछे से तलवारों की कटकट की आवाज़ आती है, कभी हाय की आवाज़, मरा, ओ, इस तरह की आवाज़ें ये पर्दे के पीछे से आती है। यह रानी है या मौत? पानी पानी, आह, अरे कोई है, बचाओ। ये सब बातें जो हैं वो पर्दे के पीछे से आवाज़ें आ रही है। तुम्हारी करनी का यही परिणाम है कायर। मंच पर मुंह में लगाम और दोनों हाथों में तलवारें लिए रक्त से लथपथ रानी का आगमन। अब मंच पर रानी का आगमन होता है और दोनों हाथों में उनके तलवारें हैं जो रक्त से बिल्कुल भरी हुई है। लक्ष्मीबाई, अब लक्ष्मीबाई बोलती है सुंदर से। सुंदर कौन है पता है आपको? सुंदर जो है वो लक्ष्मीबाई की एक सहेली है। उसको बोलती है, मेरा कर्तव्य पूर्ण हुआ, आज तुम दामोदर राव की रक्षा करना। चलती हूँ, अब मुझे संभालो, आओ जल्दी आओ। सुंदर, सुंदर बोलती है, महारानी आपकी ये हालत। अब लक्ष्मीबाई कहती है, मेरी प्यारी सखी, इसे ही वीरगति कहते हैं, ये बड़े भाग्य से मिलती है, मेरी यह बात याद रखना। और लक्ष्मीबाई के हाथों से तलवारें गिर जाती हैं। अब सुंदर बोलती है, आगे बढ़कर रानी को अपने हाथों में संभालती हुई बोलती है, घबराओ मत, मैं आपके शरीर को किसी शत्रु को छूने नहीं दूंगी। अब लक्ष्मीबाई, आवाज़ आती है लक्ष्मीबाई के मुंह से, मातृभूमि की जय। पर्दे के पीछे से आवाज़ आती है ये, जाओ रानी, याद रखेंगे हम ये कृतज्ञ भारतवासी, यह तेरा बलिदान जगाएगा स्वतंत्रता अविनाशी। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और इन जो है कविता की पंक्तियों के साथ ही पर्दा गिर जाता है और नाटक समाप्त हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा पाठ 10 रानी लक्ष्मीबाई। तो इसमें जो भी पर्दे के पीछे हुआ है या पर्दे में है, वो सारी बातें एक नाटक के रूप में बताई गई है। प्यारे बच्चों, मेरी इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना ताकि आपको पाठ अच्छी तरह से समझ आ जाए, ताकि आप पाठ के माध्यम से सभी प्रश्न उत्तर जो भी है, वर्ड मीनिंग है या इसमें अदर एक्टिविटीज़ हैं, सबके आंसर आसानी से दे पाएँ। तो बच्चों, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और जो अदर एक्टिविटीज़ है वो सिखाऊंगी। तो ठीक है बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।